नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आप सबका दोस्त Saurabh Kumar और मैं स्वागत करता हूं आपके अपने हिंदी यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Saurabh Kumar एकेडमी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Integrated Coach factory की तरफ से चेन्नई में जो apprenticeship की निकली हुई है नोटिफिकेशन, उसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो में पूरा बना रहें, वीडियो को स्किप ना करें। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे जैसी वैकेंसी के बारे में कोई भी आती है। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। तो अगर इसकी बात करें तो ये इसकी फुल फॉर्म क्या है, जैसा कि किसके लिए, Integrated Coach factory Chennai के लिए आपकी निकली हुई है। इसकी ओपनिंग डेट की बात करें तो कब है, चार नौ दो हज़ार बीस, मतलब चार सितंबर दो हज़ार बीस से लेके पच्चीस सितंबर 2020 के बीच में एप्लीकेशन फॉर्म की जो डेट है स्टार्ट हो जाएगी। ऑफिशियल पीडीएफ है ये, ठीक है। और इसमें जो वैकेंसी निकली हुई है आप सबकी, वो किस किस के लिए निकली हुई है, ठीक है। तो कारपेंटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, फिल्टर मैकेनिक्स, पेंटर, वेल्डर, इन सब की वैकेंसी निकली हुई है। फ्रेशर और एक्सपीरियंस जो आईटीआई वाले हैं, आप मेन तो आपके पास टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए और प्लस आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड में, ठीक है। आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो इसके अंदर हम देखते हैं कि वैकेंसी कितनी निकली हो। तो जनरल के लिए कितनी लगी कारपेंटर की अठारह, ओबीसी की ग्यारह, एससी की छः, एसटी की तीन, पीडब्ल्यूडी की दो और टोटल कितनी निकली फोर्टी, चालीस वैकेंसी निकली हुई है, ठीक है। अगला देखा अगर एक्सपीरियंस की बात करें तो उसके लिए भी चालीस है, जिसमें जनरल की अठारह, ओबीसी की ग्यारह, एससी की छः, एसटी की तीन और पीडब्ल्यूडी की दो, मतलब दोनों की तरह सेम है। इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो टोटल वैकेंसी कितनी निकली है, जो फ्रेशर है उनके लिए अस्सी निकली है और जो एक्सपीरियंस है, जो एक्स पहले काम करके, उनके लिए एक सौ बीस वैकेंसी निकली हुई है। फ्रेशर के अंदर भी क्या है, इलेक्ट्रीशियन की अगर बात करें हम तो जनरल में कितनी है, थर्टी सेवन है, सैंतीस है, ओबीसी की बाईस है, एससी की बारह है, एसटी की छः है, पीडब्ल्यूडी की तीन है। और अगर साथ एक्सपीरियंस की बात करें तो कितनी है, यहाँ पे ज़्यादा वैकेंसी है, छप्पन हो गई, ओबीसी की कितनी होगी बत्तीस हो गई, एससी की कितनी होगी अठारह हो गई, एसटी की कितनी होगी तीन हो गई और पीडब्ल्यूडी की कितनी होगी पाँच हो गई। अगर फिटर की बात करें तो फिटर की वैकेंसी कितनी एक सौ बीस तो आपकी इधर हो गई फ्रेशर में, और एक्स आईटीआई वालों के लिए कितनी हो गई एक सौ चालीस हो गई। इसके अंदर वैकेंसी देखें तो छप्पन होगी फिटर के लिए, ओबीसी के लिए बत्तीस। तो आगे का देखते हैं।
तो मैकेनिक्स की वैकेंसी कितनी है, फोर्टी आ रखी हुई है, ठीक है। और फ्रेशर और उसके लिए टोटल वैकेंसी की बात करें तो आप देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें इसका, देख लें तो फोर एट्टी तो फ्रेशर के लिए हो गया, प्लस आपका क्या हो गया पाँच सौ दस जो है वो किसके लिए हो गया, एक्स आई टी आई के लिए हो गया। तो टोटल आपके पास नौ सौ नब्बे वैकेंसी जो है टोटल आ रखी हुई है। कितनी है टोटल, नौ सौ नब्बे जो है आ रखी हुई है। अब अब देखें इसके अंदर स्पेशल मेंशन क्या रखा है कि जैसे जिन्होंने आई टी आई का रखा हुआ है, ठीक है, उनके लिए अगर किसी ने इंजीनियरिंग कर रखी है, डिग्री कर रखी है, कोई डिप्लोमा कर रखा है, तो वो लोग अप्लाई एलिजिबल नहीं है इस चीज़ के लिए। पहले इन्होंने साफ-साफ मना कर दिया है। तो जिन्होंने भी डिग्री वगैरह कर रखी है वो अप्लाई ना करें जॉब के लिए। This notification is purely for giving apprenticeship training and not for employment. तो ये क्या है, आपको apprenticeship ट्रेनिंग दी जाएगी, कोई जॉब वगैरह नहीं है, ठीक है। तीसरी चीज़, in case of any clarification candidate may contact during official hour. आप साढ़े नौ से लेके साढ़े पाँच के करीब आप कॉल कर सकते हैं वीक डेज में, ठीक है। और सैटरडे को आप कब साढ़े नौ से लेके साढ़े बारह के बीच में कॉल करके पूछ सकते हो, कोई भी अगर आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन, कोई अगर जानकारी वगैरह आपको चाहिए तो, ठीक है। आगे देखते हैं तो एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या दे रखी है कि पंद्रह से लेके चौबीस के बीच में जो है आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है। और क्या होगा कि तीन साल का रिलैक्सेशन के ओबीसी को मिलेगा, पाँच साल का एससी एसटी कैंडिडेट को मिलेगा, और दस साल का जो होगा person with benchmark disability P W B D के लिए आपको मिलेगा। ओके, मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन और ट्रेनिंग पीरियड की बात करें तो ट्रेनिंग पीरियड है आपका apprenticeship है, तो इसके अंदर क्या होगा आपका कि फिटर, इलेक्ट्रिशियन और मैकेनिक्स के लिए जो जॉब है आपके पास, student should have pass tenth standard, दसवीं पास होना चाहिए, मिनिमम पचास परसेंट तो होने चाहिए उसके पास, और साइंस और मैथ होना चाहिए जिसके पास, ठीक है। या फिर और its equivalent also possess national trade certificate in the notified trade issue by the National Council for the Vocational Training. Okay, ITI का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो होगा आपका कितना होगा, एक साल का जो है आपका ट्रेनिंग पीरियड होगा, ठीक है। अगला देखते हैं हम, कारपेंटर वगैरह हो गए, पेंटर वेल्डर हो गए, तो स्टूडेंट शुड हैव वही पचास होना चाहिए, पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए टेंथ में, और इसी कारपेंटर रिलेटेड वेल्डर में आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ऐसी प्रोग्रामिंग और सिस्टम एडमिन असिस्टेंट का भी सेम ऐसे है कि कंप्यूटर ऑपरेटर और प्रोग्रामिंग में आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस। और जो फ्रेशर कैंडिडेट हैं उनके लिए भी देख लेते हैं हम, तो सारी चीज़ें ही है। दो साल का ट्रेनिंग पीरियड होगा कारपेंटर में, सबके लिए क्या है सेम चीज़ें प्रोसीजर दे रखा हुआ है, बस ट्रेनिंग पीरियड इसके अंदर क्या है दो दो साल का होगा, ठीक है। वेल्डर हो गया और कारपेंटर पेंटर हो गए, इलेक्ट्रिशियन फिटर मैकेनिस्ट हो गए, तो इसके लिए आपको क्या क्या रखा है कि आपके पास टेंथ होना चाहिए, टेंथ क्लास आपने पास कर रखी है। और जो एमएलटी रेडियोलॉजी और पैथोलॉजी के लिए है आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, जिसके अंदर आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी होना चाहिए। और आपका ट्रेनिंग पीरियड कितना होगा, एक साल तीन महीना होगा। वेल्डर के लिए भी एक साल तीन महीना जो होगा आपका ट्रेनिंग पीरियड होगा। अब बात करें कि आपको स्टाइपेंड जो मिलेगा, जो आपकी ट्रेनिंग कराई जा रही होगी, उसके लिए आपको कितना पे मिला जाएगा, तो हर मंथ जो मंथली स्टाइपेंड मिलेगा टेंथ पास के लिए छः हज़ार मिलेगा। बाकी ट्वेल्थ फ्रेशर जो होंगे, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड और एक्स आई टी आई के लिए कितना होगा, सात हज़ार जो होगा आपको पे किया जाएगा, ठीक है। स्टाइपेंड है, वैकेंसी नहीं है ये। आप अप्लाई कर सकते हैं इस वेबसाइट पे जाके P B I C F dot in पे, ओके। इस पे आप कर सकते हैं सारी चीज़ें। अगर हम यही बात करें आपकी फ़ीस की, तो प्रोसेसिंग फ़ीस कितना होगा, सौ रुपये होगा प्लस सर्विस चार्ज, ठीक है, जो नॉन रिफंडेबल होगा। और दूसरी चीज़ जो हो गए हमारे एस सी एस टी हो गए या फिर पी डब्ल्यू बी डी हो गए या वुमेन कैंडिडेट हो गए, उनके लिए कोई भी फ़ीस नहीं है, ज़ीरो फीस है, कोई फ़ीस नहीं है उनके लिए, फ्री है, आप सीधा अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगती है, थोड़ी बहुत भी इंफॉर्मेशन मिली है अगर वीडियो से, तो वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और दोस्तों तीसरी चीज़ और कि अगर कोई भी डाउट वगैरह आपको इस पोस्ट से रिलेटेड है तो आप कमेंट करके मुझे पूछ लें, ठीक है, आपको आंसर मिल जाएगा, कमेंट करके पूछ ले। कोई भी डाउट वगैरह, कोई भी क्वेरीज वगैरह है अपने दोस्तों में शेयर कर दें जिन्होंने भी आईटीआई का रखा है, ठीक है, डिप्लोमा इंजीनियरिंग वाले एप्लीकेबल नहीं है इस वैकेंसी के लिए। Thanks for watching.